Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. I hope you all doing good. तो आज स्टूडेंट हम यहाँ पे punjab civil services के लिए exam pattern को समझेंगे स्टूडेंट की exam pattern किस तरीके से you know change हो रहा है और किस तरीके से you know हमें उसके अकॉर्डिंग अपनी जो प्रिपरेशन है उसको हमें you know mould करनी है, राइट। तो उसी पे हम यहाँ पे आज बात करेंगे, ठीक है जी। तो exam pattern के बारे में बात करते हैं स्टूडेंट्स, राइट। स्पेशली यहाँ पे you know student जो मैं बात करूँगी that is mainly मैं यहाँ पे बात करने वाली हूँ प्रीलिम्स से रिलेटेड, ठीक है। ओके, वन सेकेंड स्टूडेंट। हाँ जी, तो बात करें स्टूडेंट अगर हम मैं नोटिफिकेशन की, तो नोटिफिकेशन कभी भी आउट हो सकती है for the punjab civil services। तो आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए स्टूडेंट, कंसिस्टेंटली उसको पढ़ते रहिए स्टूडेंट। हर एक सब्जेक्ट को आप अपना प्रीलिम्स, मेंस, राइट, उन सबको आप प्रिपेयर करते रहिए, ठीक है जी। ओके ओके, तो नेक्स्ट हम बात करते हैं स्टूडेंट हमारे आज के टॉपिक की। Let's understand exam pattern for the punjab civil services. Specially यहाँ पे जो मैंने फोकस किया है that is our that is our prelims. Prelims की हम स्पेशली बात करेंगे स्टूडेंट यहाँ पे, because सबसे ज़्यादा जो डिफ़िकल्ट स्टेज होती है according to my personal experience that is prelims, right. Prelims जो है उसका, उसको ही सबसे पहले ब्रेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी स्टूडेंट आप अपना मेंस लिख पाओगे। अदरवाइज फॉर एग्जांपल मान लो आपने बहुत सारी मेंस की प्रिपरेशन कर ली, मेंस आपने बहुत अच्छे से रेडी, राइट कर, you know ready कर लिया है, बट फिर भी आपने प्रीलिम्स पे फोकस नहीं किया तो आप जो है वो इस स्टेज पे कभी भी नहीं पहुंच पाओगे, ठीक है, विदाउट क्लियरिंग your prelims. तो इसी पे बात करते हैं स्टूडेंट। तो इस पे बात करने से पहले स्टूडेंट, सबसे पहले स्टूडेंट मैं आपको दिखाऊंगी प्रीवियस ईयर कुछ क्वेश्चंस, जहां से आपको एक रफली आइडिया लगेगा कि हाँ जी जो मैम बोल रहे हैं वो बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं, ठीक है। उसी पे हम फोकस करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे मैंने एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लिए हैं 2015 के। 2012 के मैंने नहीं लिए because उसका पैटर्न और 2015 का पैटर्न सेम सा ही था, ठीक है। तो सबसे पहले हम इन्हीं क्वेश्चन को समझते हैं। तो अगर आप क्वेश्चन, हम क्वेश्चन को पढ़ नहीं रहे हैं, ना ही उसको हम सॉल्व कर रहे हैं, because already जो मेरे पी वाई क्यू सेशंस चल रहे हैं स्टूडेंट उसमें हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं चीज़ें। तो अभी हम फिलहाल यहाँ पे बात करते हैं स्टूडेंट क्वेश्चंस की कि क्वेश्चंस को किस तरीके से यहाँ पे सेट किया गया है। तो अगर आप क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन देखो, क्लिनजिंग हीमोग्लोबिन पे क्वेश्चन है, iron shows which one of the following oxidation state. तो अगर ये आप क्वेश्चन ध्यान से देखो तो ये बेसिक साइंस का क्वेश्चन है, ठीक है। सेकंड आइसोटोप के ऊपर क्वेश्चन पुट किया है, ये भी हमारा बेसिक साइंस से ही क्वेश्चन है, मतलब कि जो हमारी जनरल साइंस है नाइन्थ टेंथ की, वहीं से ये क्वेश्चन आया हुआ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा क्लिनजिंग एक्शन ऑफ सोप, ये भी हमारा केमिस्ट्री से क्वेश्चन है और वो भी बेसिक क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो है वो हमारा करंट अफेयर का क्वेश्चन है, Jaya and Ratna developed for the green revolution in India are the varieties of what. Jaya और रत्ना जो है वो वेराइटीज़ हैं, पूछी गई हैं, ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे इंडिया में डेवलप की गई थी। अब मैं ऐसा बोल सकती हूँ स्टूडेंट कि ये काफ़ी you know वैसे तो, अ, स्टैटिक पोर्शन है, जर्नल नॉलेज का क्वेश्चन है, राइट, जर्नल नॉलेज से रिलेटेड इसने क्वेश्चन पुट किया है। ऐसे ही जो थे वो हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चन भी थे। अगर आप यहाँ पे जो मैंने आपको फोकस करवाने की जो मैंने ट्राई किया है वो ये है कि अगर आप क्वेश्चंस को देखो तो पूरे पेपर में कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस थे, सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन नहीं थे। सिंपल सिंपल आपसे जो है वो डायरेक्ट डायरेक्ट आपसे आंसर पूछे गए हैं। चार स्टेटमेंट हैं सिंपल सिंपल, आपको उसमें से चूज करनी है, एक बता दो जी जो भी करेक्ट है, ठीक है। कोई डिफिकल्टी लेवल नहीं है, सिंपल जैसे हमारा कोई एसएससी का एग्जाम होता है वैसा सा पे-, पेपर है, ठीक है। थोड़ा सा एसएससी से तो खैर हाई लेवल का है, बट हाँ उसका जो पैटर्न है वो कुछ इसी तरीके का सेट किया हुआ है। तो इसमें क्या है स्टूडेंट, इसमें कुछ नहीं है। अगर आपने अपना स्टैटिक पोर्शन बहुत अच्छे से किया हुआ है, ठीक है, और आपने अपने बेसिक्स बहुत अच्छे से क्लियर किए, ठीक है, तो आप two thousand eighty, अ, ट्वेंटी, अ, फिफ्टीन का पेपर, टू थाउजेंड ट्वेल्व का पेपर आप पूरे अच्छे नंबर से आप इसको क्रैक करके जाओगे, ठीक है। कोई दिक्कत है नहीं इसमें। अगर आपकी बेसिक नॉलेज बहुत अच्छी है, आपका स्टैटिक पोर्शन बहुत अच्छा है और अगर आपने ठीक ठाक सा करंट अफेयर पढ़ रखा है तो आपके लिए ये पेपर जो है वो बिल्कुल ऐसे है, मतलब आपके लिए ये गोल्डन पेपर है, है ना। ये पेपर में फेल होने के कोई चांसेस नहीं है आपके, ठीक है जी। अच्छा, फिर हम आगे आते हैं स्टूडेंट, बात करते हैं नेक्स्ट की 2018 के पेपर की। यहाँ पे भी मैंने दो तीन क्वेश्चंस लिए हैं स्टूडेंट, सो that आप थोड़ा सा अंडरस्टूड कर पाओ इनसे। पहला क्वेश्चन जो है वो हमारा एलिमेंट पे पूछा है इसने, plant with which zinc causes ouch ouch disease in human belong. तो ऐसा सा क्वेश्चन है स्टूडेंट, ये जो क्वेश्चन है स्टूडेंट ये हमारा बेसिक साइंस से क्वेश्चन है, ठीक है, बेसिक साइंस से उसने क्वेश्चन पुट किया। एक चीज़ तो क्लियर है कि science and technology and general science जो है वो तो punjab civil services के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ से तो क्वेश्चन आने ही आने हैं। और science and technology abhimanu IAS में जो फैकल्टी हैं that is me, मैं ही साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पोर्शन कवर करवाती हूँ। अच्छा, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हमारा करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है, करंट न्यूज़ की क्वेश्चन है।
और अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो तो सुप्रीम कोर्ट की ruling about the limitations of power of the lieutenant governor of Delhi, vice versa the chief minister of Delhi has been making news. ठीक है, आपको भी पता है कि दिल्ली के अंदर जो है वो असेंबली है, लेकिन दिल्ली के अंदर जो हमारा लेफ्टिनेंट गवर्नर है उसके पास काफ़ी अच्छी खासी पावर है, क्योंकि वो सेंटर को गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है और सेंटर गवर्नमेंट के पास वहाँ पे तीन, अ, जो हमारे इंपॉर्टेंट क्रिटिकल, अ, जो हमारे एरियाज़ हैं वहाँ पे वो उनको कंट्रोल करती है, land, property and police, right. ये जो तीनों चीज़ें हैं वो वहाँ पे, अ, सेंटर गवर्नमेंट के अंडर कंट्रोल है और बाकी चीज़ें जो हैं वो दिल्ली गवर्नमेंट के अंडर हैं। That's why यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर और गवर्नेंस को लेकर एक तरीके का power of, uh, conflict of power रहता है यहाँ पे, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट रहता है between, between in, uh, centre government and state government, because centre में बीजेपी की गवर्नमेंट है और हमारे, अ, दिल्ली के अंदर आपको भी पता है आम आदमी केजरीवाल की गवर्नमेंट है। सो that's why यहाँ पे टसल रहती है बिटवीन, अ, बोथ, अ, पावर्स, ठीक है। और जो सेंटर है उसको रिप्रेजेंट करते हैं वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर, और जिसकी वजह से दिल्ली में आपको भी पता है कि जब भी जनरल असेंबली कोई भी बिल पास करती है, स्टेट असेंबली हमारी बिल पास करती है, तो उसके एसेंट के लिए एसेंट का होना बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे गवर्नर या फिर सेंटर लेवल पे हमारे प्रेसिडेंट, ठीक है। एसेंट का होना बहुत ज़रूरी है, अगर एसेंट नहीं मिलेगा तो आपका बिल कभी भी पास नहीं होगा। सो that's why यहाँ पे बहुत ज़्यादा टसल रहती है between, uh, lieutenant governor of Delhi and chief minister of Delhi के बीच में, जिस पे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आए दिन वर्डिक्ट देता ही रहता है, आपको भी पता है, ठीक है। उस टाइम पे ये केस काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट था। In this case who out of the following, one of the following defence counsel था फॉर the आम आदमी पार्टी। इसने पूछा कि आम आदमी पार्टी का डिफेंस काउंसिल कौन था। अच्छा, क्वेश्चन है बिल्कुल फैक्ट बेसिस पे है, ठीक है, आता है आता है, नहीं आता नहीं आता। मान लो आपने न्यूज़ पढ़ी, ठीक है, उसमें आपने देख लिया कि हाँ जी जो डिफेंस काउंसिल है वो यहाँ पे राम जेठमलानी है या कोई भी जो भी है, है ना, तो कौन है यहाँ पे, ठीक है, उसका फैक्ट आपने पढ़ लिया, तब आप इस क्वेश्चन को कर ले जाओगे। तो यहाँ पे क्या है, करंट न्यूज़ है, बट बिल्कुल सिंपल सी न्यूज़ पूछी है उसने, ज़्यादा घुमा फिरा के उसने स्टेटमेंट सेट नहीं की है, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप क्वेश्चन की बात करो तो यहाँ पे उसने you know oil ज़ेपर के बारे में क्वेश्चन पुट किया है, जो आए दिन ख-, खास करके न्यूज़ में रहता है। चार स्टेटमेंट है सिंपल सिंपल उसने पूछी है यहाँ पे कि आप ऑयल ज़ेपर के बारे में बता दीजिए। बट हाँ, क्वेश्चन जो है अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो क्वेश्चन इतने भी आसान नहीं है जितने हमने 2015 या फिर 2012 में देखे। वहाँ पे बहुत ही हमारे you know बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चन है, यहाँ पे क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा हाई है, इतना तो नहीं है बट हाँ है ज़रूर।
आपको डिफरेंस यहाँ पे फील हो रहा होगा कि जो न्यूज़ है वो भी थोड़ा सा उन्होंने यहाँ पे ट्रिकी करने की ट्राई की है, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि 2012 में पेपर थोड़ा सा इजी आता है, 2015 में भी उस, उसका लेवल उतना ही रहता है, एंड आफ्टर that 2018 में वो थोड़ा सा यहाँ पे डिफ़िकल्टी लेवल को इंक्रीज़ कर देते हैं। फिर हमारा जो लेटेस्ट पेपर हुआ 2021 का, या मैं कहूँ कि 2020 में जो नोटिफिकेशन आई थी, और उसके मैंने यहाँ पे दो क्वेश्चंस लिए हैं। दोनों ही क्वेश्चंस जो हैं अगर आप ध्यान से देखो तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं। यहाँ पे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है और दोनों ही क्वेश्चंस की अगर आप स्टेटमेंट्स देखो, और इवन हम अपने इस जो अभी हमारा पी वाई क्यू सेशन चल रहा है उसमें हम 2021 का पेपर ही डिस्कस कर रहे हैं, यही पेपर डिस्कस कर रहे हैं। उसमें आप देख भी रहे होंगे कि क्वेश्चंस की जो लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा लेंथी क्वेश्चंस हैं। नीचे ऑप्शंस जो हैं उनको भी काफ़ी अच्छे से सेट किया गया है। यहाँ पे आप ऑप्शन देखिए 1 2 3, 1 3 4, 2 3 4, 1 2 4। इधर भी आप देखिए कि क्वेश्चन किस तरीके से इतना ट्रिकी सा क्वेश्चन यहाँ पे इन्होंने सेट करके रखा हुआ है। दोनों ही करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन है स्टूडेंट, ठीक है। बट यहाँ पे इसने टेरेस्ट्रियल लेज़र की बात की है, स्कैनिंग की बात की है, तो काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का क्वेश्चन है। मतलब ऑलमोस्ट या, ऑलमोस्ट इन्होंने ना अलाइन करने की ट्राई की है विद द यूपीएससी। जैसे यूपीएससी का जो पेपर है वो काफ़ी डिफिकल्ट आता है, बिल्कुल यहाँ पे वही सिस्टम है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे आपको, मैं आपको जो समझाने की ट्राई कर रही हूँ वो ये है स्टूडेंट कि जो अभी पेपर हुआ वो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट भी था एंड प्लस आपका पेपर जो था वो डायनामिक भी था, ठीक है। पेपर जो था वो काफ़ी ज़्यादा डायनामिक था, ठीक है। करंट अफेयर बेसिस पेपर था स्टूडेंट। तो इससे स्टूडेंट अब कंक्लूजन क्या निकलेगा, जो भी मैंने चीज़ बताई आपको, इससे कंक्लूजन क्या निकलता है। पहली चीज़ स्टूडेंट, जो हमारा एग्ज़ाम है, आने वाला जो एग्ज़ाम है जो अभी 2024 के लिए होगा, उसमें आप कौन-कौन से चैलेंजेस फेस करोगे और उस किसको, उसको किस तरीके से आप सॉर्ट आउट करोगे, ठीक है, उनका क्या सोल्यूशन है। पहली चीज़ स्टूडेंट, न्यूज़पेपर लिख लीजिए बच्चे, newspaper is must. Newspaper student आपको पढ़ना ही पढ़ना है, इसको रीड आपको करना ही करना है, बिकॉज करंट अफेयर जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for the punjab civil services। Second हमारा पोर्शन होता है स्टूडेंट स्टैटिक। स्टैटिक पोर्शन को अब आप सिर्फ बेसिक ही नहीं स्टूडेंट, आप उसको एडवांस लेवल पे भी पढ़ोगे। फॉर एग्जाम्पल अगर जनरल साइंस की मैं बात करूं, not only general science student, you should also read advance science and technology.
ठीक है जी, आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी पढ़नी पड़ेगी। ठीक है, ये बात क्लियर है आपको? ठीक है, तो एग्जाम के अंदर स्टूडेंट आपको दोनों चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेगी, पहला न्यूज़पेपर और दूसरा आपका advance general science. General study आपको पढ़नी ही पड़ेगी। यहाँ पे जनरल स्टडी को आपको, आपको बेसिक मैं आपसे कह दूँ कि अभी आप एनसीईआरटी पढ़ लो, आपका पेपर क्लियर हो जाएगा, तो मैं ऐसा प्रॉमिस आपके साथ बिल्कुल नहीं करूँगी। आपको एडवांस बुक स्टूडेंट्स पढ़नी पड़ेगी। मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि आपको यूपीएससी लेवल तक का पढ़ना पड़ेगा, नहीं, यूपीएससी लेवल तक का नहीं पढ़ना बच्चे आपको, बट हाँ आपको, आपको इतना ज़रूर इंश्योर करना पड़ेगा कि हाँ जी आपका जो प्रीलिम्स है वो नहीं अटके, वो नहीं अटकना चाहिए बच्चे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको अपना बेसिक जो है वो भी बहुत अच्छे से रेडी करना है, बेसिक भी और एडवांस भी। और बहुत अच्छे से करने के लिए पहली चीज़ होती है स्टूडेंट रिवीजन, जिसकी मैंने इंपॉर्टेंस आपको पहले ही बताया हुआ है, plus test series. Test series आप ज़रूर लगाइए, ठीक है, it is mandatory. Test series आप ज़रूर लगाइए, ठीक है, सो that आपको आइडिया रहे कि हाँ जी ट्रिकी क्वेश्चंस को किस तरीके से हमें एग्जाम के अंदर टैकल करना है। Is that clear, yes और नो? यस और नो, आपको ये बात क्लियर हुई या नहीं हुई? तो बेसिक प्लस एडवांस, ठीक है, उनकी रिवीजन करनी है और टेस्ट सीरीज भी आपको यहाँ पे करके लेके जानी है। ठीक है, ये बात क्लियर हुई आपको, यस और नो? ठीक है, दूसरी चीजें सोर्सेज। जो भी स्टूडेंट आप सोर्स पढ़ रहे हो, जहाँ से भी आप पढ़ रहे हो, वो बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए स्टूडेंट, आपका ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप कुछ भी उठा के पढ़ रहे हो बच्चे, नहीं, वैसा बिल्कुल नहीं करना है। That should be authentic. ऐसा नहीं है कि आपने नेट से कोई भी हिस्ट्री की कोई भी बुक डाउनलोड कर ली और उसको पढ़ना शुरू कर दिया, नहीं बच्चे, ये मिस्टेक आप बिल्कुल नहीं करोगे, ऐसा नहीं करना। ऑथेंटिक सोर्स से आप पढ़िए। It means कि अगर आप मान लो किसी इंस्टीट्यूट का मटेरियल पढ़ रहे हो तो वो ऐसे इंस्टीट्यूट का पढ़िए जो ऑलरेडी जिसके पास बहुत अच्छा खासा एक्सपीरियंस है punjab civil services का। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई न्यू इंस्टीट्यूट ओपन हुआ है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वो, अ, सोर्सेज बांट रहा है या फ्री ऑफ कॉस्ट आपको लेक्चर्स डिलीवर कर रहा है, आप उसमें लगे हुए हो। It's totally wastage of time बच्चे, आपका एग्ज़ाम कभी क्लियर नहीं होगा। ये बात आप अपने, अगर आप मेरे पे ट्रस्ट करते हैं इतने टाइम से, अगर आप मेरे को फॉलो कर रहे हैं, है ना, आपको लग रहा है कि हाँ जी मैम की बात में कुछ वजन है, ठीक है, वो सही तरीके से गाइडेंस you know guide कर रही हैं स्टूडेंट्स को। तो स्टूडेंट इससे पहले देखिए मैंने आपको कितनी सारी मेंटरशिप की यहाँ पे हमने वीडियोस मैंने आ, मैं लेकर आई हूँ टाइम टू टाइम। जो स्टूडेंट की डिमांड रहती है मैं उसके अकॉर्डिंग, स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे नो वीडियोस लेकर आती हूँ, सेशंस लेकर आती हूँ, राइट। तो मैं स्टूडेंट्स को बिल्कुल भी ऐसे गलत एडवाइस या मैं यहाँ पे कोई प्रमोशन की उसे पर्पज़ से नहीं आती हूँ, ठीक है। वो एक ऑप्शन है आपके पास कि हाँ जी आप उस ऑप्शन को ऑप्ट कर सकते हैं। अदरवाइज स्टूडेंट को मेरा मेन यहाँ पे मोटिव रहता है कि स्टूडेंट्स को जो गलत तरीके से you know guidance मिल रही है बाहर से या फिर जिस तरीके की उसकी अप्रोच है, वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो अपना टाइम और पैसा दोनों किल कर दे। इससे अच्छा तो यही होता ना कि वो कुछ और कर लेता है ना। टाइम भी चला गया और पैसा भी चला गया, फिर तो आप दोनों ही तरफ से आपका लॉस हो गया, है ना। एग्ज़ाम तो क्लियर हुआ नहीं, मेहनत भी जो की दिन रात जाकर वो भी वेस्ट चलेगी। सो बेटर है स्टूडेंट पहले ही आप अलर्ट रहो कि आपका जो सोर्स होना चाहिए that should be authentic source, एक रिलायबल सोर्स होना चाहिए, रेलिवेंट होना चाहिए आपके एग्ज़ाम से। अगर आप मान लो कोई सोर्स को फॉलो कर रहे हो, आपके उसमें से क्वेश्चंस उसको जज करने का एक तरीका हो सकता है कि आप सबसे पहले उन क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करके देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, कि हाँ जी इससे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, प्लस जो भी आप एमसीक्यू लगा रहे हो, जो भी आप टेस्ट लगा रहे हो, क्या वो उससे सॉल्व हो रही है या नहीं हो रही। अगर नहीं हो रही है उसको उसे टाइम बंद कीजिए और कुछ और ढूंढिए। और यूट्यूब के ऊपर ऐसे ब्लाइंडली होकर उसको फॉलो मत कीजिए, ठीक है। ब्लाइंडली उसको फॉलो नहीं करना है कि कोई भी आपको कुछ भी समझा रहा है, आपने सीधा डाला free of cost coaching for the punjab civil services, free of cost science lecture, free of cost free lectures for the फलाना फलाना, कुछ भी आप टाइप कर रहे हैं और कुछ भी आप समझ रहे हैं स्टूडेंट, आपको ऐसा लग रहा होगा कि आप पढ़ रहे हो बट रियलिटी में आप कुछ भी नहीं कर रहे हो। क्योंकि अगर आप रियलिटी, अगर आप अपनों अपने आप को आपने रियलिटी चेक से देखना है तो आप क्वेश्चन सॉल्व करके देखिए। अगर वो आपसे सॉल्व नहीं हो रहे हैं, मान लो आपने पॉलिटी का लेक्चर लगाया यूट्यूब पे और उसके बाद मान लो आपने वहाँ पे फंडामेंटल राइट पढ़ा और अगर आपने फंडामेंटल राइट से रिलेटेड आपके क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि आप समझ नहीं पाए उसको अच्छे से, ठीक है। आपका मेथड जो है वो पढ़ने का वो गलत है, ठीक है। और कुछ भी ऐसा स्टूडेंट है नहीं जो जिसको मतलब आप you know tackle ना कर पाओ। टैकल करो उसको, अच्छे से बनाओ, ठीक है। आपकी स्ट्रेटजी एक बार गलत हो सकती है, दो बार, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप गलत स्ट्रेटजी को आप सात आठ महीने तक कंटिन्यू फॉलो कर रहे हो, नहीं। अगर गलत है उसको जज कीजिए, एनालाइज कीजिए, ठीक है, राइट। रिवीजन का यही मतलब होता है कि आप एक स्टेप पीछे जाके क्रिटिकली उसको एनालाइज करते हो कि हाँ जी मैं जो कर रहा हूँ क्या वो सही है या गलत है, ठीक है, तो उसको एनालाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैंने आपको दो तीन चीज़ें बताई। सबसे पहले जो हमारा 2024 में एग्ज़ाम हो रहा है उसमें आपको बेसिक के साथ साथ आपको एडवांस पोर्शन भी करना है, उसकी आपको रिवीजन करनी है, प्लस टेस्ट सीरीज़ तो लगानी ही लगानी है। जो भी आप सोर्स करो स्टूडेंट वो that should be authentic plus relevant होना चाहिए, ठीक है। उसकी रेलिवेंसी आप चेक कर सकते हो बाय अटेम्प्टिंग क्वेश्चन आंसर्स और पी वाई क्यू, ठीक है जी। उसको आप अटेम्प्ट कीजिए, अगर वो सॉल्व हो रहे हैं देन इट इज़ ओके, अगर नहीं हो रहे हैं उसको लीव कीजिए, किसी एक अच्छे रिलायबल सोर्स से आप पढ़िए, ठीक है। abhimanu IAS में भी आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है, आप विजिट कर सकते हैं। इवन आप यहाँ पे साइट पे जाके आप ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी मोड में आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है जी। ओके, क्लियर आपको ये बात? ठीक है जी, ठीक है, ओके ओके, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ में आया आपको, क्लियर आपको? ठीक है जी। तो आपको प्रीलिम्स के लिए स्टूडेंट यहाँ पे मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ। पहली चीज़, आपको आपका स्टडी मटेरियल वो बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है, ये रेलिवेंट होना चाहिए। दूसरी चीज़, आपको अपने बेसिक बहुत अच्छे से कवर करने हैं, उसके साथ साथ आपको एडवांस पोर्शन भी कवर करना है, प्लस आपको करंट अफेयर बहुत अच्छे से कवर करने हैं, ठीक है। उसके लिए आपको न्यूज़पेपर रेगुलर पढ़ना है और बाकी जो करंट अफेयर की जो भी सोर्स है आपका उसको आप अच्छे से करिए, प्लस में आपकी टेस्ट सीरीज़, और इन सबको आप कंसिस्टेंटली अगर करते हैं तो ट्रस्ट मी स्टूडेंट 100% मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ ये बात, आपका प्रीलिम्स बिल्कुल भी नहीं रुकेगा, ठीक है जी। ओके, क्लियर आपको ये बात? ठीक है जी। तो अगर ये बात क्लियर है तो इसी के साथ हम ये सेशन यहाँ पे ओवर करते हैं, right. Please do comment student, अगर आपको लगता है कि हाँ जी इस चीज़ पे वीडियो होनी चाहिए, ठीक है, मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है, जैसे एक स्टूडेंट ने कमेंट किया कि मेंस के ऊपर आप मैम वीडियो लेकर आइए, तो उसके लिए मैं बहुत जल्दी वीडियो लेकर आऊँगी आपके लिए, ठीक है, ओके, ठीक है स्टूडेंट। तो आप कमेंट कीजिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना है आपको, ठीक है जी। Okay okay, thank you, thank you so much, have a nice day. And one thing student, हाँ अब मैं, मैं, मैंने मिस कर दिया, हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है student for the punjab civil services, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you again, bye.